Hello students, welcome back to my channel, your channel Puneet Sir Ki Pathshala. और आज लेके आ गया हूं बहुत ही खूबसूरत सा चैप्टर, चैप्टर नंबर 13 क्लास 8 का डायरेक्ट एंड इनवर्स प्रोपोर्शन की एक्सरसाइज 13.2। इसके पहले मैंने 13.1 खत्म कर दी थी, जो कि पूरी की पूरी डेडिकेटेड थी टुवर्ड्स डायरेक्ट वेरिएशन या डायरेक्ट प्रोपोर्शन। तो आज हम सीखेंगे कि इनवर्स प्रोपोर्शन कब होगा और कैसे पता चलता है कि कोई चीज इनवर्सली प्रोपोर्शनल है या दो फिजिकल या मैथमेटिकल क्वांटिटीज इनवर्सली प्रोपोर्शनल हैं एक दूसरे के। तो बिना देरी किए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज जैसे कि आपको हेडिंग दिख रही होगी इनवर्स प्रोपोर्शन, तो बिफोर स्टार्टिंग द क्वेश्चंस मैं आज आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं कि इनवर्स प्रोपोर्शन का मतलब क्या होता है। तो हेडिंग जैसे आपको समझ में आई रही थी, मैंने इसके पहले इंट्रोडक्शन वाले चैप्टर में बता ही दिया था कि इनवर्स प्रोपोर्शन कब होता है। तो जरा देख लेते हैं एक बार। डायरेक्टली में क्या देखा था कि फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास x एक क्वांटिटी है और एक y क्वांटिटी है, अगर x क्वांटिटी बढ़ती है तो y क्वांटिटी भी बढ़ती है, x क्वांटिटी कम होती है तो y क्वांटिटी भी कम होती है। तो इस वेरिएशन या इस प्रोपोर्शन को क्या कहा जाता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शन। यानी x is directly proportional to y, x is equal to k y, क्योंकि प्रोपोर्शनैलिटी साइन हटता है तो लगता है कांस्टेंट के साथ एक इक्वल टू का साइन। तो ये जो होता है वो होता है x upon y is always equal to constant. अब जब जब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा तो x अपॉन y इसके साथ जितनी भी क्वांटिटीज होंगी वो सब x upon y is equal to k constant के बराबर होगा। यानी इसके साथ x one upon y one is equal to x two upon y two, x two upon y two is equal to k. ये हमको पता चल गया था इसकी पहले वाली एक्सरसाइज पर। अब हम बात करने वाले हैं इनवर्सली प्रोपोर्शनल की। तो बात करते हैं एक और इनवर्सली प्रोपोर्शनल की कि अगर हमारे पास कोई क्वांटिटी सपोज x एक क्वांटिटी है और y भी एक क्वांटिटी है, अगर x को बढ़ाने पर y क्वांटिटी कम हो रही है, पहले x को बढ़ाने पर y भी बढ़ रही थी, अब x को बढ़ाने पर y कम हो रही है और उसी x को कम करने पर y बढ़ रहा है, तो मेरे प्यारे दुलारे बच्चों ये दोनों क्वांटिटीज जो होंगी वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी। यानी x is inversely proportional to y, x is equal to k upon y, और यहां से मैं x को y के साथ मल्टीप्लाई करूंगा और मुझे मिलेगा कांस्टेंट। यानी पहले डिवाइड करने पर कांस्टेंट मिल रहा था, इनवर्सली प्रोपोर्शनल में जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कांस्टेंट k मिल जाएगा। समझ में आ गया? बहुत खूबसूरत तरीके से समझ में आ गया होगा। इसका एक एग्जाम्पल ले लेता हूं, इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी का एक एग्जाम्पल लेता हूं ताकि आपको समझ में आएगा।
चलिए एक काम करते हैं, बात करते हैं कि आप एक जर्नी को ट्रैवल कर रहे हैं from, uh, one place to another place. For example आप पॉइंट ए से स्टार्ट कर रहे हो और पॉइंट बी पर पहुंच रहे हो। अब हमारा डिस्टेंस तो फिक्स है, हमने कहा कि ये डिस्टेंस कुछ फिक्स है डी के नाम पे, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां से आप स्टार्ट किए और आपने अपनी स्पीड को रखा एक्स किलोमीटर पर आवर, आपकी स्पीड एक्स किलोमीटर पर आवर हुई, तो आपको जो समय लग रहा था वो समय जो लग रहा था, इसका पूरा समय ट्रैवल करने का वो लग रहा था वाई। इमेजिन करना, अभी वाई समय नहीं, टी समय नहीं, वाई हमने मान लिया, तो वाई आवर्स लग रहे थे। अब उसी डिस्टेंस को ट्रैवल करने के लिए आप ए से बी जब जा रहे थे तो आपने अपनी स्पीड को कुछ बढ़ा दिया। फॉर एग्जाम्पल हमने x प्लस टेन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इसको कर दिया। x की भी कुछ ना कुछ वैल्यू दी जाएगी आपको। तो मुझे एक बात बताइए, डिस्टेंस तो कांस्टेंट रहेगा, तो क्या मेरा टाइम या मुझे समय कम लगेगा या ज़्यादा लगेगा? अब यहाँ पर अगर direct variation हो तो x बढ़ाओगे तो टाइम भी ज़्यादा लगना चाहिए, लेकिन जब हम स्पीड बढ़ाते हैं तो हमें समय कम लगता है। और एक बात याद ध्यान रखिएगा कि जब भी कोई एक फिजिकल क्वांटिटी को बढ़ाने पर दूसरी फिजिकल क्वांटिटी कम हो रही है, यानी अब मुझे y से कम समय लगेगा, y नहीं लगेगा, अब मुझे y से कम समय लगेगा क्योंकि मैंने स्पीड को बढ़ा दिया, कुछ 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ा दिया। तो ये मत कर देना कि y को 10 घंटे कम लगे, ऐसा नहीं होगा, कुछ रेट से कम होगी है, 100% कम होगी। लेकिन इसका मतलब एक क्वांटिटी स्पीड है और एक क्वांटिटी टाइम है, दोनों आपस में इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। यानी मैं कहूं x is inversely proportional to y और x is equal to k upon y and x into y is equal to बहुत खूबसूरत k, यानी कांस्टेंट। अब यहां पर जितनी भी और फिजिकल क्वांटिटीज होंगी वो ऐसे ही चलेंगी, x one y one is equal to x two y two is equal to x three y three is equal to k. समझ में आ गया? बहुत खूबसूरत तरीके से आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। अब प्रारंभ करते हैं और श्री गणेश करते हैं, गिली गिली छू करते हैं। हमारा पहला सवाल, पहला सवाल बहुत अच्छे से रीड करेंगे सब बच्चे। मैं चाहता हूं सभी बच्चे अच्छे से सवालों को रीड करें ताकि आपको समझ में आए कि सवाल पूछ क्या रहा है, नहीं तो जो पूछ रहा है वो नहीं बता पाएंगे हम। चलिए बहुत बढ़िया। The number of workers on a job and time to complete the job, ये इनवर्स है या Direct है, ये वो वही पूछ रहा है कि कौन कौन से inverse, which of the following are inverse proportional. तो इनवर्स या Direct ही हो सकती है, दो ही चीजें हो सकती हैं। तो मैंने कहा कि मैंने काम करने के लिए कुछ 3-4 वर्कर्स को हायर किया जो किसी काम को 2 दिन में कंप्लीट करते हैं। अब मैं उसमें वर्कर्स को बढ़ा दूं, मतलब वही काम को मैं अब 4 की जगह 8 वर्कर को कर रहा हूं, तो समय बढ़ेगा या कम लगेगा, सोच के देखिएगा।
100% कम लगेगा। यानी जो हमारा पहला वाला आंसर है, जो फर्स्ट आंसर है, वो inverse variation है या इनवर्स प्रोपोर्शनल है। तो वेरिएशन और प्रोपोर्शनल दोनों सेम चीजें हैं। क्लियर? सबको समझ में आ गया? बिल्कुल ध्यान ध्यान से करिएगा। सेकंड वाला, the time taken for a journey and the distance travelled in a uniform speed. अब समझ के देखिएगा, मैंने कहा कि मैं पाँच घंटे में पाँच घंटे में 500 किलोमीटर ट्रैवल करता हूं, तो हर घंटे 100 किलोमीटर ट्रैवल कर रहा हूं, तो सात घंटे में कितने किलोमीटर ट्रैवल करूंगा? भाई डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, यूनिफॉर्म स्पीड है, तो सात घंटे में 700 किलोमीटर ट्रैवल करूंगा ना। तो समझ में आ गया होगा कि ये वेरिएशन कैसा है। जब टाइम बढ़ाने पर डिस्टेंस भी बढ़ रहा है, टाइम को बढ़ाने पर डिस्टेंस भी बढ़ रहा है, टाइम को चार घंटे कर दो तो डिस्टेंस भी 400 किलोमीटर हो जाएगा, यानी टाइम को कम करने पर डिस्टेंस भी कम कर रहा है, यानी दोनों क्वांटिटी आपस में कैसी है? Direct प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब ये वेरिएशन कैसी है? Direct variation. In the sense we can say that the second answer is direct variation, not inverse. यानी ये इनवर्स नहीं है, तो ये कौन सा है? Direct है, direct variation. समझ में आया क्या? Direct variation या प्रोपोर्शन। तीसरा सवाल ले लो, समझते चलना। Area of cultivated land and the crop harvested. अब सोच के देखो कि आपके पास इतना एरिया है तो क्रॉप कितनी हार्वेस्ट होगी इतने एरिया में? कुछ होगी। अब मान लीजिए मैंने एरिया बढ़ा दिया तो क्रॉप बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? हार्वेस्टेड होने वाली हंड्रेड परसेंट बढ़ेगी। इसका मतलब ये भी कैसा है? तीसरा वाला भी direct variation है। बिल्कुल आप एग्जाम्पल को रियल लाइफ से कनेक्ट करके देखोगे ना तो आपको बहुत खूबसूरत तरीके से समझ में आएगी हर एक छोटी छोटी मगर मोटी बातें। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत खूबसूरत। अब अगर हमारा चौथा सवाल हम ले लें तो हमको क्या समझ में आता है? हमको आता है the time taken for a fixed journey, the speed and the vehicle. अभी इसके पहले वाला एग्जाम्पल मैंने बताया था कि अगर स्पीड बढ़ाओगे तो टाइम कम लगता है, टाइम बढ़ेगा इसका मतलब स्पीड थोड़ी सी कम है तो हमें स्पीड को बढ़ाना पड़ेगा। इसका मतलब ये कैसी है? Inverse variation है, inverse variation है यानी इनवर्स प्रोपोर्शन है। पांचवा सवाल, इस, इस क्वेश्चन का आखिरी सवाल, the population of a country and the area of the land per person. चलिए एक काम करते हैं, इसको ऐसे समझते हैं। जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर दो लोग हैं तो दो लोग अपना अपना माहौल आधा आधा कर लेंगे, इसका, इस ज़मीन का दो लोग आधा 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 कर लेंगे। अब मैंने कहा यहाँ पर चार लोग हो गए तो लोगों में कितना इक्वली बटेगा, तो ऐसे बढ़ जाएगा कि इसका इतना है, इसका इतना है, इसका इतना है, इसका इतना है, मतलब नंबर ऑफ पीपल बढ़े तो एरिया पर पर्सन कम हो गया।
एरिया पर पर्सन कम हो गया। भाई किसी कंट्री का एरिया तो फिक्स ही रहेगा, तो लोग बढ़ेंगे तो एरिया पर पर्सन लोगों को कम मिलेगा ना। समझ के देखो कि यहाँ पर पहले दो ही लोग थे तो इनको इतना इतना एरिया मिल रहा था, आधा आधा। अब कितना मिलने लग गया, अब चार हो गए तो वन फोर्थ वन फोर्थ मिल गया, अब पांच हो गए तो वन फिफ्थ वन फिफ्थ, मतलब एरिया क्या हो रहा है, धीरे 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 कम हो रहा है पर पर्सन का। एरिया तो फिक्स है लेकिन पर पर्सन को जो मिलने वाला एरिया है वो हो जाएगा कम। और ये है inverse variation. कैसा है? Inverse variation है मेरे प्यारे दुलारे बच्चों। I hope आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया हो तो कमेंट कर देना बेटा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये हो गया inverse variation और ये हमारा exercise 13.2 का पहला वाला सवाल समाप्त हो गया। अब आप बात करने वाले हैं पुनीत सर दूसरे सवाल की, बहुत खूबसूरत। In a television game show, in a television game show the prize money of 1 lakh rupees is to be distributed equally amongst the winner. और इसका क्वेश्चन मैंने लिखा नहीं क्योंकि हो सकता था नीचे चले जाए, तो मैंने किताब निकाल ली है। तो कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल है कि अगर एक बंदे को प्राइज मनी डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी तो कितनी होगी, दो होंगे तो कितनी होगी, तीन होंगे तो कितनी होगी, चार होंगे तो कितनी होगी, आठ होंगे तो कितनी होगी, बीस होंगे तो कितनी प्राइज मनी पर पर्सन को डिस्ट्रीब्यूट होगी। सेम एरिया वाला क्वेश्चन है कि एरिया तो फिक्स था, प्राइज मनी तो फिक्स था, अब नंबर ऑफ पीपल बढ़, बढ़ जाएंगे तो डिस्ट्रीब्यूशन जो होगा वो सबको, हर एक बंदे को कम कम मिलेगा। डिस्ट्रीब्यूशन भी उतने का ही होगा लेकिन हर बंदे के हिस्से में कम कम आएगा प्राइज मनी। अभी समझते हैं, पहले टेबल बना देता हूं बहुत खूबसूरत तरीके से, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और भैया नजरें गड़ाकर और पूरे वीडियो को अंत तक देखो ताकि तुम्हें कोई भी चीज, एक चीज भी इधर से उधर ना जाए। तो ये है number of winners, number of winners कितने जीते, नंबर ऑफ विनर्स, और यहां पर वो बोल रहा है prize for each winner, prize, prize for each participants या विनर। अब हर बंदे को कितना पैसा मिलेगा, प्राइस फॉर ईच विनर। तो पहला सवाल भैया एक बंदा होगा तो कितना मिलेगा, दो होगा तो कितना मिलेगा, थोड़ा सा बड़ा बना देता हूं, दो होगा तो कितना मिल रहा है, चार होगा तो कितना मिलेगा, पांच होगा तो कितना मिलेगा, आठ होगा तो कितना मिलेगा, और बीस, दस होगा तो कितना मिलेगा, और बीस होगा तो कितना मिलेगा। वो यही पूछ रहा है बस, और कुछ भी नहीं पूछ रहा है। ठीक है, प्राइस मनी कितना था, 1 लाख, तो अगर एक होगा तो एक को पूरा का पूरा पैसा मिल जाएगा, 1 लाख रुपए। बहुत खूबसूरत, पांच जीरो। अब ये देखिए कि ये वाली क्वांटिटी और ये वाली क्वांटिटी इनवर्स होगी या Direct, 100% इनवर्स। उसके टेबल में अगला भी यही दिया हुआ है कि ये 50,000 मिलेंगे दो लोगों को, पचास पचास हजार मिलेंगे, तब जाके पूरा 1 लाख डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अगर वहीं 4 हो जाएंगे, 5 हो जाएंगे, 8 हो जाएंगे, 10 हो जाएंगे तो कितना कितना पैसा मिलेगा। सिंपल सा सवाल है, एक इंटू ये इज इक्वल टू ये इंटू ये, तो ये हो गया Y three, Y four, Y five, Y six, Y seven.
क्लियर? अब समझते हैं यहां से इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी की खूबसूरती। इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी का क्या मतलब था? X one into Y one is equal to x two into y two is equal to x three into y three is equal to x four into y four is equal to x five into y five is equal to x six into y six is equal to x seven into y seven is equal to constant K. वो तो एक लाख के बराबर ही होगा ना। चलिए तो करते हैं पहला वाला माहौल क्रिएट। तो एक्स वन वाई वन बराबर होगा एक्स थ्री वाई थ्री की वैल्यू पुट करो, तो one into one lakh, one into one lakh will be equal to four into Y three. तो फोर से डिवाइड कर दो तो वाई थ्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन लाख तीन दो पाँच डिवाइडेड बाई फोर। तो कितना हर एक व्यक्ति को मिलेगा, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, खत्म, एक दो तीन, पच्चीस हज़ार रुपये पर पर्सन को मिलेगा। तो वाई थ्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मेरे प्यारे दुलारे बच्चों। वाई फाइव फोर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो वही एक लाख मल्टीप्लाइड बाई एक lakh multiplied by one upon five is equal to Y four. तो वो कितनी हो जाएगी, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, जीरो जीरो जीरो, बीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार मिल रहे थे। अब पांच लोगों में वही एक लाख रुपए डिवाइड होगा, तो कितना कितना मिलेगा हर व्यक्ति को, बीस हज़ार रुपये मिलेगा ओनली। कितना, बीस हज़ार रुपये। ये वाला मिटा रहा हूँ, छाप लिया होगा है ना, पॉज करके छाप लो फटाफट। बहुत बढ़िया, खूबसूरत, एक नंबर, मजा आ गया। बिल्कुल धीरे धीरे समझो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मेरा भी थोड़ा गला ख़राब चल रहा है, थोड़ा सा स्थिति सिचुएशन भी कुछ ऐसी है ख़राब चल रही है, बहुत व्यस्तता आ गई जीवन में। I am so sorry कि मैं लेक्चर नहीं बना पा रहा हूँ, कोई बात नहीं, अपन आगे बढ़ते हैं और ये बात करते हैं कि एक लाख, एक lakh multiplied by one is equal to बीस हज़ार हो गया, एट इंटू वाई फाइव, तो वाई फाइव की वैल्यू जो होगी वो होगी eight divided by one lakh divided by eight. तो इसको ऐसे करो, देखो फोर टू ज़ा एट, फोर ट्वेंटी फाइव ज़ा हंड्रेड, एक दो तीन, टू वन ज़ा टू, टू ट्वेल्व ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव डबल जीरो, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये एक व्यक्ति को मिलेगा अगर ये ऐसे डिवाइड हुआ तो। मतलब देखो हर व्यक्ति को अब धीरे धीरे जैसे जैसे व्यक्ति बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे उनको हर एक व्यक्ति को जो प्राइज मनी मिलने वाली है वो कम होती जा रही है। अगला है टेन, तो वही एक लाख, एक लाख डिवाइडेड बाई दस will be equal to Y six, zero से जीरो, तो वाई सिक्स मतलब कितने लोगों को मिलेगा अब, दस हज़ार रुपये मिलेगा हर व्यक्ति को अगर दस लोग जीत गए तो। मैं तो चाहता हूँ कि मैं अकेला जीत जाऊँ, एक लाख पूरा का पूरा मुझे मिल जाए, और ट्वेंटी लोग जीत जाएंगे तो क्या होगा, पाँच हज़ार। देखो कैसे, One lakh, one lakh divided by twenty is equal to Y seven. तो जीरो से जीरो, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, जीरो जीरो जीरो। तो हर व्यक्ति को पाँच हज़ार रुपये मिलेगा बहुत शानदार तरीके से। और ये एक नमूना था inverse variation का। और आज का ये वाला लेक्चर मैं करूंगा यहीं समाप्त। आई होप आपको मज़ा आया। मज़ा आया तो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कर दो, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो PUNEET SIR KI PATHSHALA। जय हिंद।